अदालत ने आपकारी नीती मामले में गिरफतार राज्यसबा सांसत संजे सिंग को 10 अक्टूबर तक एडी की हिरासत में भेज दिया मामले में एडी ने 10 दिन की कस्टडी मांगी थी हाला कि अदालत ने सुनवाई के दोरान एडी के समक्ष कई सवाल उठाए गुरुवार को राउज वेन्यू कोर्ट में विशेश नियाधीश एमके नागपाल के समक्ष संजे सिंग को कड़ी सुरक्षा में पेश किया गया एडी ने संजे सिंग की 10 दिन की रिमांट मांगते हुए कहा कि वो मामले में पूरी तरह से लिप्त है एडी के वकील ने कहा कि संजे के घर से कई दस्तावेज बरामध हुए है गवाहो और अन्यारोपियों से आमने सामने बिठा कर पूछताच करने के लिए 10 दिन की रिमांट सुविकार की जाए अदालत ने एडी से सवाल किया कि मामला काफी पुराना है और यदि आपके पास साक्ष थे तो गिरफ़तारी में इतनी देरी क्यों हुई इतना ही नहीं अदालत ने एडी से फिर पूछा कि क्या आपने फोन कबजे में लिया E.D. के वखील के हामे जवाब देने पर अदालत ने कहा जब फोन आपके पास है तो फिर इसमे आरोपी के साथ इसका आमना सामना कराने की क्या जरूरत बचती है आप डेटा वैसे भी निकाल सकते हैं सबूत है तो गिरफतारी में देरी क्यों E.D. के वखील ने कहा कि गवाहों के बयानों के अधार पर गिरफतारी हुई है गवाहों के बयान अभी हुए हैं वो सरकारी गवाबने हैं गवाद दिनेश अरोडा संजे सिंग के करीबी हैं E.D. ने मामले में 249 स्थानों पर छापा मारा है आरोप है कि संजे के घर दो बार में दो करोड का लेन देन हुआ संजे के करमचारी सरवेश ने पैसे लिये हैं संजे सिंग के फोन से डेटा मिला है आपको बता दे संजे सिंग के वकील मोहित माथूर ने रिमान का विरोध करते हुए कहा कि E.D. के पास एक भी सबूत नहीं है उन्होंने इसे राजनीतिक मामला बताया मोहित ने कहा कि एक साल से जात जारी होने के बावजूद अदालत के समक्ष कोई साक्षे नहीं रखा गया एक मात्र गवा दिनेश अरोडा के बयान को अधार बनाकर उनके कवा एक अन्य आरोपी पर तीन करोड लेने का आरोप है और उसकी अग्रीम जमानत पर E.D. ने विरोध तक नहीं किया उन्होंने कहा कि E.D. ने अभी तक उन्हें रिमांड आवेदन की प्रती तक नहीं दी इतना ही नहीं बतादे E.D. को रिमांड की प्रती देने का निर्देश दिया जाए वहीं संजे सिंग ने अदालत के समक्ष कहा कि मैं इतना अंजान आदमी तो नहीं कि गवा को मेरा नाम तक याद ना आया दिनेश अरोडा को भी मेरा नाम याद नहीं आया अचानक ऐसा क् गयान मेरे खिलाफ दिया अगर मेरी गलती है तो मुझे सजा दें वहीं अदालत में पेशी के दौरान E.D. ने उनको मेडिया से बात नहीं करने दी हालकि संजे सिंग ने कोड में जाते हुए कहा अन्याय है मोदी जी का मोदी जी चुनाओ हार रहे हैं इसलिए ऐसा कर रहे हैं वीडियो डेस्क अमरुजाला डाट कॉम अमरुजाला अब आपके टीवी पर भी अपने स्मार टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमरुजाला चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताजा खबरें वो भी HD क्वालिटी में और हाँ बैल आइकन दमाना ना भूल ताकि हर खबर हो आपके घर आमारुजाला निश्पक्ष निर्भी निरंदर